srimad bhagwat geeta, जो समस्त वेद पुराण उपनिषद शास्त्रों का सार है। भगवान शंकराचार्य ने कहा कि जैसे गाय का सार दूध होता है, वैसे सारे वेद पुराण उपनिषद यदि गाय के समान है तो उस गाय रूपी वेद रूपी गाय का दूध है srimad bhagwat geeta. और जैसे गाय का दूध कोई ग्वाला निकालता है, वैसे समस्त वेद शास्त्र रूपी उस सार को निकालने वाले स्वयं भगवान कृष्ण है। और पार्थ वत्स सुधीर भोक्ता, और पार्थ अर्जुन बछड़ा है। जैसे बछड़े के माध्यम से मनुष्य को दूध मिलता है, वैसे अर्जुन रूपी वत्स बछड़े के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण ने, इस गोप ने, इस ग्वाले ने पूरी दुनिया को bhagavad gita रूपी दूध का पान कराया। अब इस दूध को आप सीधा पिए या इसका पनीर बनाकर खाइए या इस दूध की खीर बनाकर खाइए, srimad bhagwat geeta एक सार्वभौम ग्रंथ है। फिर उसे, अ, सेमिनार के द्वारा, कथा के द्वारा, प्रवचन के द्वारा, गीत के द्वारा अनेकों प्रकार से इसे ग्रहण किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है। पद्म पुराण से जहाँ से हम सब गीता महात्म्य सुन रहे हैं, वहाँ पर तो वेदव्यास मुनि ने बहुत सुंदर निवेदन किया। अ, शिव जी कहते हैं पद्म पुराण के इस श्लोक में, शिव जी कहते हैं निर्मंथ बहुधा लोक्य। बहुत सुंदर शब्द है कि निर्मंथ, मंथ माने मंथन करना। जैसे दही का मंथन करते हैं वैसे शास्त्रों का मंथन किया गया। नितराम मंथ मतलब कंप्लीटली, बहुत अच्छी तरीके से निर्मंथ मंथन किया गया। किसका? बहुधा लोक्य वेद शास्त्राम। इस संसार के बहुत बहुत वेद और शास्त्रों का जब मंथन किया गया, किसने मंथन किया? द्वैपायनो। द्वैपायन भगवान वेदव्यास मुनि ने समस्त वेद शास्त्र पुराणों का मंथन किया। और जैसे दही का मंथन करते हैं तो उसका सार माखन बनता है, माखन निकलता है।
तो द्वैपायनो यदा साध्य कृष्ण द्वैपायन, भगवान वेदव्यास मुनि ने जब समस्त वेद शास्त्र पुराणों का मंथन किया तो सार के रूप में, उस समस्त वेद शास्त्र पुराणों के माखन के रूप में गीता शास्त्रम निसृष्टवान, श्रीमद् भगवद गीता रूपी शास्त्र प्रकट हुआ। सो ये श्रीमद् भगवद गीता समस्त वेद पुराण और शास्त्रों का माखन है, है? और आप सब जानते हैं हमारे भगवान श्री कृष्ण को माखन बहुत प्रिय है, और सारे वेद पुराण उपनिषदों का सार है भगवद गीता। तो अल्टीमेटली कृष्ण को गीता बड़ी प्रिय है। और महबूब की हर चीज महबूब होती है, इस न्याय से कि हमारे जो प्रिय होते हैं, कृष्ण यदि हमारे प्रिय है तो कृष्ण को जो प्रिय है वो हमें भी प्रिय होना चाहिए, है? इसी को कहते हैं महबूब की हर चीज महबूब होती है। सो भगवान श्री कृष्ण को यह प्रिय ग्रंथ माखन के रूप में समस्त वेद पुराण शास्त्रों के सार के रूप में यह भगवद गीता प्रकट हुई। श्रीमद् भगवद गीता का महात्म्य हम सब श्रवण कर रहे हैं कि किस प्रकार से स्वयं भगवान विष्णु ने देवी लक्ष्मी जी को निवेदन किया। क्या भगवान विष्णु ने कहा? अतोध्याय अतो अध्याय तद अर्धम वा। भगवान विष्णु लक्ष्मी जी से कहते हैं कि लक्ष्मी, यदि कोई श्रीमद् भगवद गीता के एक अध्याय का पाठ करे, जैसे कथा के शुरू में आप सब करते हैं ना, सो अतो अध्यायम, यदि कोई एक अध्याय का पाठ करे। देखिए हमारे भगवान बड़े प्रैक्टिकल है, हमारे ऋषि मुनि भी बड़े प्रैक्टिकल है, इसलिए भगवान स्थिति को देखकर कहते हैं कि अतोध्यायम, रोज प्रतिदिन डेली भगवत गीता के एक अध्याय का पाठ करना चाहिए। भक्तों, अब हमारे और आप में कोई अंतर है ही नहीं, हमारे और आपके बीच में कोई ज़्यादा दूरी नहीं है, इसलिए आ, मुझे कहने में हर्ज नहीं होता कि चाहे हम कितना भी आगे बढ़ें, हम चाहे भागवत पढ़ ले, ramayan पढ़ ले, वेद पढ़ लें, परंतु भगवत गीता को पढ़ना कभी बंद नहीं करना चाहिए। यदि भगवत गीता पढ़ ली तो फिर से शुरू करना चाहिए। बारंबार जीवन का क्रम होना चाहिए कि जीवन भर तक हम रोज गीता का एक अध्याय पढ़ेंगे।
सो कहते हैं कि अतोध्यायम, भगवान विष्णु लक्ष्मी जी से कहते हैं कि यदि कोई एक दिन में एक अध्याय पढ़े, लक्ष्मी जी कहती हैं प्रभु ये कलयुग चल रहा है और उस इस कलयुग में लोग जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, कितना टाइम अपने अपने काम धंधे में देते हैं, कुछ रीजनेबल कीजिए। भगवान विष्णु ने कहा मैं कहाँ ज़्यादा बोल रहा हूँ, पूरी गीता पढ़ने के लिए थोड़ी कह रहा हूँ, एक दिन में एक अध्याय पढ़ने को कह रहा हूँ। हमारे लिए लक्ष्मी जी ने अपने पति विष्णु से झगड़ा किया, कलह किया, बोले ये रीजनेबल एक दिन में एक अध्याय रीजनेबल नहीं है, आप थोड़ा सा रीजनेबल करो। तब आगे भगवान विष्णु कहते हैं कोई बात नहीं लक्ष्मी, एक दिन में एक अध्याय नहीं, अतोध्यायम तद, उस एक अध्याय का अर्धम वा, उस एक अध्याय का आधा अध्याय तो कोई पढ़ सकता है। तब लक्ष्मी जी ने कहा कि आधा अध्याय भी प्रभु, आधे अध्याय में पंद्रह मिनट निकल जाती हैं, ये आधे अध्याय का भी टाइम कलयुग के जीवों के पास, आप कलयुग में पैंट शर्ट पहन कर जाओ, काम धंधा करो तो खबर पड़े कि कितनी मेहनत करनी पड़ती है, तो ये भी प्रैक्टिकल नहीं है प्रभु, कुछ और रीजनेबल करो। तब आगे श्लोक को आगे बढ़ाते हुए अतोध्यायम यम तद अर्धम वा, तब भगवान विष्णु ने कहा कोई बात नहीं, एक अध्याय न पढ़ सके एक दिन में, या एक दिन में आधा अध्याय न पढ़ सके कोई बात नहीं, श्लोकम, एक श्लोक तो पढ़ सकता है। तो एक दिन में कोई गीता का एक श्लोक पढ़ता है तो लक्ष्मी वो संसार को छोड़कर चौरासी लाख की योनि से मुक्त होकर मेरे धाम वैकुंठ को प्राप्त कर लेगा। लक्ष्मी जी ने कहा प्रभु एक श्लोक भी बड़ा ज्यादा है, एक श्लोक में भी बेचारे कलयुग के लोग संस्कृत आए न आए, एक श्लोक में भी बड़ी मगजमारी होती है, और थोड़ा रिजनेबल करो। तब भगवान विष्णु कहते हैं कोई बात नहीं, श्लोकम पूरा श्लोक पाठ न करे कोई बात नहीं, तत् अर्धम, उस एक श्लोक का आधा श्लोक एक दिन में। अब देखो कितना इजी कर दिया, प्रतिदिन डेली गीता का आधा श्लोक यदि कोई पाठ करे। लक्ष्मी जी ने कहा प्रभु अब एक लास्ट, अब जैसे कहते हैं ना बार्गेनिंग करते हुए, प्रभु एक लास्ट अब और एक कृपा कर दो। तब भगवान विष्णु कहते हैं एक श्लोक भी नहीं, आधा श्लोक भी नहीं, अर्धम तत् अर्धकम, आधे श्लोक का आधा भी यदि कोई एक दिन में पढ़ता है, जैसे धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे एक लाइन, समवेता युत्सव मामका पांडवा शिव किम अकुर्वत संजय, तो ये चार लाइन हुई। तो एक दिन में कोई केवल इतना पढ़े धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे, बस हो गया काम।
फिर दूसरे दिन समवेतायुयुत्सव, फिर तीसरे दिन मामका पांडवाश्चैव, फिर चौथे दिन किम कुर्वत संजय। तब आप लोग बड़े बुद्धिमान हो, आप लोग सोचोगे कि ये एक श्लोक चार दिन में बोलना उससे अच्छा है कि एक ही दिन में ये चार बोल दूं और फिर चार दिन आराम करूं, तो ये नहीं चलेगा। यहां पर ऐसा कुछ नहीं लिखा है। सो कहते हैं कि एक अध्याय नहीं, आधा अध्याय भी नहीं, एक श्लोक नहीं, आधा नहीं, आधे के आधा श्लोक भी यदि कोई एक दिन में पाठ करता है, कैसे पाठ? तो दूसरी लाइन में कहते हैं अभ्यस्य, यदि उस आधे श्लोक का अभ्यास करता है तो लक्ष्मी अति सुमेधाय, मेरी दृष्टि से वो बड़ा बुद्धिमान है। दुनिया के लोग किसी को भी बुद्धिमान कहे, लेकिन ईश्वर की निगाह में वह व्यक्ति विशेष बुद्धिमान है जो भगवत गीता का पाठ, इवन आधे श्लोक का आधा भी यदि कोई पाठ करे तो भगवान की दृष्टि में वह बुद्धिमान है। और फल क्या मिलेगा? प्रतिदिन यदि कोई भगवत गीता का पाठ करे तो भगवान विष्णु कहते हैं कि वह व्यक्ति सुशर्म एव समुच्यते, वह व्यक्ति सुशर्मा के समान उनकी मुक्ति हो जाएगी, वह मेरे धाम वैकुंठ को प्राप्त कर जाएगा। यदि एक दिन में आधा श्लोक, आधे का आधा भी पाठ करे।